हेलो जय नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और सबसे पहले जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, क्योंकि आज का टॉपिक कुछ वैसा ही है और ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। मतलब मैं सुबह से सोच रहा था बनाने की, सोच तो मैं मतलब कल से ही रहा था, आ, मुझे समय नहीं मिल पा रहा था। अब जैसा कि हम जो है वो रेगुलर बात करते रहते हैं अपने वीडियोस में कि मतलब आप आज का ये मतलब ये वाला साल तो जो है वो ख़त्म होने को आ ही गया है। मतलब एक आ, फिल्मी कीड़े के लिहाज से अगर मैं देखूं, मतलब कोई भी ऐसी मूवी नहीं है जिसके अलावा मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूं। जिस तरह से आर आर थी, के जी एफ थी, राधेश्याम थी, पुष्पा थी, उस तरह का सीन आ, हो सकता था अगर पुष्पा दिसंबर में आती, लेकिन फाइनली जो है वो पुष्पा भी दिसंबर में नहीं आ रही है। अब है काफ़ी सारी मूवी है, ब्रह्मास्त्र है, लेकिन मैं पर्सनली उतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं हूँ। हमने उसके टीजर का रिएक्शन किया था, ट्रेलर आने के बाद जो एक्साइटमेंट आ जाए तो बात अलग है। अभी फ़िलहाल मैं जो मैं बोल रहा हूँ कि ऐसी कोई भी मूवी नहीं है जिसके लिए मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। हालांकि वहाँ पर दिसंबर में भी जाके जो है वो कबीर कभी दिवाली है, सर्कस भी है, बिलाल सिंह चड्ढा भी आनी है, रक्षाबंधन भी आनी है, राम सेतु भी आनी है, तो बहुत सारी मूवीज़ तो खैर बहुत सारी आनी है, लेकिन उस तरह का जो एक एक्साइटमेंट लेवल होता है वो फाइनली अभी तो नहीं है। वो मेरे अंदर सिर्फ 12 जनवरी के लिए मैंने बचा के रखा है। अभी से मेरे मतलब सोच के, अब मैं देखिए कैमरा यहाँ तो ला के आपको दिखा नहीं सकता, मतलब मैं दिखाता कि मेरे रोंगटे मतलब 12 जनवरी का नाम सुन के ऑटोमेटिकली जो है वो खड़े हो जाते हैं, तो वो मैं नहीं दिखा सकता, लेकिन आप लोग इमेजिन कीजिए और उसी से रिलेटेड मैं आपको कुछ बताने आया हूँ आज के वीडियो में। तो सबसे पहली चीज़ तो देखिए, सबसे जो एक आ, मैं एक एग्जांपल छोटा सा आपको देता हूँ कि देखिए सचिन तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर ही रहेंगे और विराट कोहली जो है वो विराट कोहली ही रहेंगे। इसी प्रकार से कहीं कोई भी आ जाए, देखिए बहुत सारे टैलेंटेड प्लेयर आते हैं, लेकिन सचिन तेंदुलकर का जो ऑरा है, जो उनका व्यक्तित्व था, जिस तरह का वो खेलते थे, जिन बॉलर्स को उन्होंने फेस किया, वो महान ही रहेंगे और विराट कोहली जो है वो विराट कोहली रहेंगे, दोनों का कंपैरिजन नहीं है। इसी प्रकार से पहला पैन इंडिया सुपरस्टार हमेशा पहला ही पैन इंडिया सुपरस्टार रहेगा, उसके बाद चाहे जितने भी आ जाएं, अच्छे अच्छे आ जाएं, वो बात अलग है। मैं बात कर रहा हूं डार्लिंग प्रभास की, और डार्लिंग प्रभास की आने वाली मूवी जो बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हैं मच अवेटेड मूवी है, उसका फाइनली ऑफिशियल बजट निकल के आ चुका है। ना 300 करोड़, ना 400 करोड़, ना 450 करोड़, अब 500 करोड़ उसका बजट होने वाला है ADIPURUSH का, जो कि रामायण के ऊपर एक मूवी बन रही है। एक तो यही चीज़ ना सबसे ज़्यादा गौरवान्वित फील करा देती है कि हमारे ग्रंथों में ही इतनी सच्चाइयाँ छुपी हैं, हमारे ग्रंथों पे ही अगर मूवियाँ बनना स्टार्ट हो जाएं तो इतने कंटेंट हैं, इतने कंटेंट हैं, मैं आपसे बोल रहा हूँ कोई ढंग का डायरेक्टर ढंग ढंग के तरीके से अगर हमारे ग्रंथों में से चुन चुन के कहानियाँ लाए और मूवी बनाता चला जाए तो किसी को भी हॉलीवुड देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ऐसे मेरे अंदर से थिंकिंग आती है, क्योंकि बहुत सारा कंटेंट है, बहुत बड़े बड़े ग्रंथ हैं हमारे पास, उन्हीं में से एक पोर्शन आपको ADIPURUSH में देखने को मिलेगा जो एक पराक्रम वाला साइड है। बहुत सारी क्वालिटीज हैं, देखिए मतलब भगवान श्री राम का मतलब अगर गिनाने बैठा है तो हम लोग गिना ही नहीं पाएंगे आ, कितनी सारी उनमें क्वालिटीज थी, कितनी सारी खूबियां थी। तो एक जो मैंने मैंने जहां तक रिसर्च किया है, एक जो पराक्रम वाला उनका साइड था, पराक्रम के एंगल से आपको ADIPURUSH में वो कहानी देखने को मिलेगी। और ADIPURUSH का खुद प्रोड्यूसर भूषण कुमार ने अनाउंस कर दिया है 500 करोड़ के बजट में ये मूवी बन रही है और उसके बाद प्रमोशन वगैरह जो होगा वो उसका अलग से खर्चा होगा। तो अब अब जो है वो 600 साढ़े छह सौ करोड़ के आसपास ये मूवी बन जाएगी। तो अभी तक की सबसे बड़ी मूवी हिंदुस्तान के इतिहास की अब बनने जा रही है, जो कि आपको 12 जनवरी को देखने को मिलेगी, जिसका जोर शोर तीन महीने पहले हमने आपको ऑलरेडी बताया है। समय समय पर जब भी ADIPURUSH की बात हुई है हमारे चैनल पर, हमने बताया है कि बिना दशहरे और दिवाली के इसका प्रमोशन स्टार्ट नहीं होने वाला है। अब रामनवमी पे बहुत से लोगों ने कयास लगाए थे, अपने अपने भावनाएं जाहिर की थी, बहुत से लोगों को नाराज़गी हुई थी, बहुत से लोग खुश भी हुए थे। मैंने तभी बोल दिया था रामनवमी पे कोई तुक ही नहीं बनता ADIPURUSH से पहला लुक निकलने का। कुछ ग्लिम्स आ सकता है तो आएगा, वही कुछ ग्लिम्स आया था, शायद से नई रिलीज डेट आई थी, बारह जनवरी को देखने को मिलेगी, या नॉर्मली रामनवमी की उन्होंने बधाई दी थी, मुझे ऐसा क्लियरली तो याद नहीं है। दशहरा दिवाली से आपको प्रमोशन स्टार्ट होता दिख जाएगा, उस टाइम से फुल ऑन जो है वो क्रेज आपको दिखेगा। और एक तो यही चीज़ है ADIPURUSH में प्रभास राज एज अ राम, सबसे सब सारी बातें वहीं ख़त्म हो जाती हैं। इसलिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड मैं आज की डेट में हूँ तो ADIPURUSH के लिए हूँ। जब इसका पहला लुक निकल के आएगा, प्रभास का पहला लुक निकल के आएगा, पहला टीजर हमें देखने को मिलेगा। 500 करोड़ में क्या बनाया है Om Raut ने। Om Raut की कलाकारी हम पहले तानाजी में देख चुके हैं, क्या उन्होंने कहानी गढ़ी है, क्या चीज़ें होने वाली है, बहुत सारे सवाल दिमाग में है। रामायण के ऊपर ये मूवी बनने वाली है, राम भगवान उसमें बने हैं। सबसे बड़ी बात, बजरंगबली का कैरेक्टर कौन प्ले करेगा, किसको चुना जाएगा, वो भी धीरे धीरे मतलब बहुत सारे धमाके करना है ADIPURUSH के मेकर्स को। मेरे ख्याल से धमाके होंगे और इतने ज़बरदस्त होंगे कि आपके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है। तो यही अभी तक की सबसे बड़ी अपडेट थी, सबसे बड़े बजट की हिंदुस्तान के इतिहास की मूवी ADIPURUSH बनने जा रही है, जो कि रामायण पर बेस्ड है। और ऐसे ही अगर टॉपिक अच्छे डायरेक्टर चुनते रहे तो बहुत सारा कंटेंट है। अब मुझे एक मूवी याद आती है, मैंने बहुत पहले देखी थी, नक्शा, हालांकि वो फ्लॉप हो गई थी, वो दौर दूसरा था, ये दौर दूसरा है। उसमें एक छोटा सा एंगल हमें जो देखने को मिला था कर्ण के कवच और कुंडल का, वो मतलब मुझे पता ही नहीं था और मतलब किसी को भी उसको नहीं पता था। वो उसी एंगल से मूवी बहुत प्यारी लगी थी, लेकिन वो हिट पता नहीं क्यों नहीं हो पाई, क्योंकि उस टाइम पर लोग उस तरह का देखना पसंद नहीं करते थे। लेकिन आजकल इतने मैच्योर डायरेक्टर आ गए हैं, इतने इतने सारे इम्प्रोवाइजेशन होते हैं, तो आज के लिहाज से देखा जाए तो वो चीज़ें फिट बैठेंगी और वो चीज़ें कारगर सिद्ध होंगी अगर उस तरह से वो जो है वो निकाली जाए इस तरह से हमारे ग्रंथों में से छोटी छोटी कहानियाँ निकाली जाएँ और तरीके से मूवी बनाई जाए, तो ये बहुत सही फंडा मुझे लगता है और ये कारगर सिद्ध होगा मुझे ऐसा लगता है। अब इसके बाद भी प्रभास की जो मूवी आने, इसीलिए मैंने सबसे आप सबसे पहले आपको बोला कि सबसे पहला पैन इंडिया सुपरस्टार सबसे पहले ही रहता है प्रभास। ठीक है, बीच में कुछ मूवी आई उस तरह की नहीं चल पाई, कुछ दौर भी उस तरह का नहीं था, कोविड वोविड आया। अब वापसी करेंगे तो तरीके से वापसी करेंगे। उसके बाद जो प्रोजेक्ट के आनी है वो प्रोजेक्ट के का बजट भी जो है वो छः साढ़े छः सौ करोड़ बताया जा रहा है। अभी जो प्रोजेक्ट की आएगी उसका भी बजट समथिंग 600 करोड़ के अराउंड होने वाला है। उसके बाद प्रमोशन प्रमोशन का आप जब इतने बड़े बजट में मूवी लग रही है तो 100 करोड़ तो आप मोटा मोटा प्रमोशन का लेके ही चलिए। और वो प्रोजेक्ट के जो बन रही है वो भी कैलाश पर्वत के इर्द गिर्द इस तरह का कुछ उसमें कॉन्सेप्ट होने वाला है। तो उस वो तो अभी खैर बहुत दूर है, लेकिन अभी फ़िलहाल ADIPURUSH आनी है, तो उसके लिए मैंने सोचा ये छोटी सी अपडेट मेरे लिए तो बहुत बड़ी थी। तो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है, जब भी आएगी जैसे भी आएगी पक्का देखना है इसको। हर एक छोटे से छोटी प्रभास की तो अब हर एक मूवीज़ की बात इस चैनल पे होना ही होना है। उन सबको जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा कर रखें और ऐसे अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और कमेंट में बोलें जय जय श्री राम।